सुबह आँख खोलनी हो या फ्रेश होना हो, नाश्ता करना हो या ऑफिस और दुकान पर काम की थकावट कम करनी हो, ज़्यादातर लोग इसके लिए दूध वाली चाय यानी कि टी की मदद लेते हैं। कई लोग तो दिन भर में आठ दस कप चाय तक पी लेते हैं। ऐसा करना उनकी मजबूरी बन जाती है क्योंकि चाय पीना उनकी हैबिट होती है। लेकिन क्या आप जानते हैं कि ज़्यादा चाय पीने की आदत आपके लिए कई तरह की दिक्कतों यानी कि प्रॉब्लम की वजह बन सकती है। आइए जानते हैं इसके बारे में। चाय का ज़्यादा सेवन करने से घबराहट बढ़ सकती है। ज़्यादातर लोग दूध वाली चाय का सेवन करते हैं और इस चाय में टैनिन होता है जो आपकी इस दिक्कत को बढ़ाता है। इसके साथ ही चाय में कैफीन पाया जाता है जिसके शरीर में जाने से भी कई तरह के नुकसान सेहत को हो सकते हैं। चाय हमारे आंतों के लिए बहुत नुकसानदायक होता है। चाय का ज़्यादा सेवन करना आंतों के लिए भी नुकसानदायक होता है। इसके ज़्यादा सेवन करने से आंतों का खराब होने का खतरा बढ़ सकता है, जिससे खाना पचने में भी दिक्कत हो सकती है। ज़्यादा चाय पीने से सीने में जलन की दिक्कत हो सकती है। चाय हमारे आंतों में एसिड के उत्पादन को बढ़ा सकता है, जो सीने में जलन की वजह बन सकती है। इसके ज़्यादा सेवन से एसिड रिफ्लक्स की परेशानी भी बढ़ सकती है और इसी के वजह से नींद न आने की परेशानी भी आपको हो सकती है। चाय के ज़्यादा सेवन करने से नींद न आने की परेशानी भी हो सकती है। नींद न आने की वजह से मानसिक तनाव, आंखों के नीचे काले घेरे और एंजाइटी जैसी कई और दिक्कतें भी होने की संभावना बनी रहती है। आपको इसके वजह से गैस की प्रॉब्लम भी हो सकती है। बहुत लोगों को सुबह खाली पेट चाय पीने की आदत होती है, जिसके वजह से मेटाबॉलिज्म की प्रक्रिया धीमी होती है। इससे गैस और पेट में जलन की परेशानी हो सकती है। साथ ही हमारे शरीर में कमजोरी भी आ सकती है। चाय की वजह से एंटीबायोटिक दवाइयों का असर भी कम हो सकता है। कुछ लोग किसी बीमारी या फिर परेशानी की वजह से एंटीबायोटिक दवाइयों का सेवन करते हैं। चाय इन दवाइयों के असर को कम करने का काम भी करती है, जिससे इन दवाइयों का सेवन करने का आपका मकसद पूरा नहीं हो सकता है।